अगर आपको सिविल सर्विसेज देना है तो आप घड़ी से नजर हटा करके अपने आउटपुट पर नजर लगाएं कि कंसंट्रेशन करें कि मेरे को क्या सूट करता है और क्या चीज मैं बेटर कर सकता हूं, कौन सी जानकारी मेरे पास है जिसको मैं इतने कम से कम समय में एफिशिएंटली अक्वायर करके उसको एग्जाम के लिए यूज कर सकता हूं। ये ऐसा सवाल है जिसका जवाब आपके अंदर है और आपकी एफिशिएंसी पर। एक चीज आप जानते हैं, सिंपल सा एक एस कर्व इकोनॉमिक्स में यूज करते हैं, इनपुट एंड आउटपुट का। एक सिंपल सा देखेंगे, पहले आप अगर एक्स एक्सिस पर अगर आप टाइम लगा दें और वाई एक्सिस पर आप आउटपुट लगा दें, तो शुरू में आप देखेंगे कि थोड़ी देर तो आपको कुछ टाइम तो जा रहा है लेकिन आउटपुट नहीं आ रहा है। फिर एकाएक आप देखेंगे आपका कंसंट्रेशन बहुत बढ़ गया है और थोड़े से टाइम पे आपका ज्यादा आउटपुट आने लगा। फिर थोड़े टाइम के बाद आप पाएंगे कि ये प्लेटो हो जाता है। तो ये प्लेटो हो जाता है, इसका मतलब आप बैठे हैं, पढ़ रहे हैं, टाइम बीता जा रहा है लेकिन कुछ आउटपुट नहीं निकल रहा। ऐसी चीज जिससे कुछ ज्यादा आउटपुट नहीं निकलती है उसको पढ़ने की क्या जरूरत है। तो डिसाइड करें कि आप कैसे अपना स्टडी शेड्यूल बनाएं। अगर मेरी राय, what I would like to advise is that कि आपका जो स्टडी जो सेशन है that should be chopped into smaller sessions.